गुड मॉर्निंग क्लास तो देखिए लास्ट क्लास आपको ये पेज होंबख मिला था पढ़ने के लिए राइट आएए आपने पढ़ लिया होगा हमेशे एक बार एक्स्प्लेइन कर देखिए तो प्रोसिस अब यह वाली बार लाइन तो होगा ही ती कोरी पैराग्राफ यहां से लेगे यहां तक हमें यहां से रिस्स है बना राइट अब वहन शुगर सॉलूसन इभापरेड जैरफुली देन वाटर जी इलिमिनिदेटर और शूगर इज लेट बिहाइंड जब आप सुगर के solution के evaporate करते हैं, यानि के heat करते हैं, तो उसके अंदर जितने भी water molecules होते हैं, वो तो vapor बन जाते हैं, water vapor, और वो it was pair हो जाके mix हो जाते हैं, और उस container में, जाए आप China dish लिये रहे हों, या कोई भी container लिये हों, उस container में क्या बच जाता आपका, solid sugar, जो आपने इसमें mix किया हुआ था पहले, राइट, we can also separate copper sulphate, that is known as blue white troll, from its solution by the process of evaporation, अगर आप इसी method, once we have done research कर रहे हैं अभी, evaporation, की बात करें, तो कई सारी चीजों को हम separate कर सकते हैं, लेकिन इस method में एक दिक्कत है, वो दिक्कत क्या है, कि जब आप इसमें separate करते हैं, तो इसमें solute और solvent दोनों है, solute उनी वो solid particle जो के आपने mix किया है, और solvent वो liquid जिसमें आपने mix किया है, ठीक है, solute वो है जिसको आपने mix किया, solvent वो है जिसमें आपने mix किया, अगर मैं sugar water के बाद करूँ तो क्या mix कर रहे हैं हम sugar so that is solute वही अगर हम solvent की बाद करें तो हम sugar कहां mix कर रहे हैं पानी में that is पानी को हम क्या कहेंगो वापर solvent clear है तो अगर हम copper sulphate की solution ले या कोई भी solution में अगर हम evaporation कराएं तो बस एक problem है आपको solute तो मिल जाता है लेकिन solvent क्या होगा वो environment में जो gases है उसमें वो vapor बनके mix हो जाता है यानि कि हम evaporation से सिर्फ और सिर्फ solute particles को ही अलग कर पाते हैं यह इसके एक drawback है यह इसके अंदरे कि यह ही छोड़ी सी कमी है अब आपको एक टर्म मिला ना एक एक टर्म मतलब आप समझ जाए एकवस मतलब बहुत सिंपल होता है प्रमाल यह मेरे पास कोई एक acid है नाम सायद आपने class 7 वगरे में थोड़ा सा सुन रखा होगा Sulfuric acid अगर नहीं जानते कुछ भी नहीं जानते तो भी परिशाद ना हो घर पर inverter या बैटरी है है ना तो पापा से पुछेगा पापा क्या करते हैं बैटरी का पानी लेकर आते हैं कंटेनर में डालने के लिए बैटरी में राइट वह सल्फ्यूरिक acid ही होता है अब सवाल यह है कि आपके माइड में छोटा सा कॉंसर्ट चलता है कि एसी का मनलब कुछ ऐसे चीज़े ही जिसको हम टच करें तो जल जाए वह बिलकुल सही है लेकिन अब जैसे इंसान दो डाइप को होते हैं सारे इंसान अच्छे तो होते नहीं है कुछ इंसान अच्छे होते हैं तो कुछ बुरे भी होते हैं तो सेम वे सारे एसीड स्ट्रॉंग नहीं होते कुछ एसीड स्ट्रॉंग होती है यह सल्फ्यूरिक एसीड तो स्ट्रॉंग एसीड है लेकिन अब हम इसको वीक बना सकते विक कैसे बनाते है इस एसीड में हम पानी मिला दें अब माले यह मेरे गर पे प्योर दूद आता है राइट वो तो प्योर एकडम हम पीएंगे तो मुझे फायदा जादा होगा अगर मुझे उसी दूद के मांउन्ट को बढ़ाना है हम क्या अगरते साथ पानी मिला देते मि उससे क्या होगे, उसकी strength क्या होती है, जब हम सल्फियूरी के सीड में पानी मिला देंगे, तो यह क्या होगे, इसकी strength कम होती जाएगी, आप यू समझ लेगे, कोई भी solution, जो कि पानी में mix करके बनाया गया है, उसको हम बोलते हैं, aqueous solution, क्या बोलते हैं, aqueous solution, aqueous का मतला हो होता है, related with water, पानी से मिला हुआ, आपने नाम सुना हुआ, aqueous animals, सुना यह नहीं, aqueous animals के से कहते हैं, जो पानी में रहते हैं हमेशा, यह aqueous वर्डी किसे लिया गया है, पानी से, तो जब कोई chemical आप पानी में घोल के, उससे solution बनाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, aqueous solution, during the evaporation of a water solution, we get the dissolved solid substance, but water cannot be recovered in this method, हा, इसमें यही नुकसान है, कि जब भी आप इस method को यूज करते हैं, तो आपको solute तो मिल जाता है, लेकिन solvent यादि कि जो water है, वो environment में, atmosphere में, mix हो जाता है, और वो आप अलग नहीं कर पाते हैं, यह आप इसको अलग से store नहीं कर पाते हैं, when a solution of sulfur in carbon dioxide sulfide is evaporated, जब हम sulfur को carbon dioxide sulfide का mixture बनाते हैं, उनको मिलाते हैं, और उसको evaporate करते हैं, then carbon dioxide sulfide vaporize and the solid sulfur is left behind, तो जो solid sulfur था, वो तो बचा रजाएगा container में, और वही पे जो carbon dioxide sulfide solvent आपने यूज किया था, लिक्विड, वो vapor बन के क्या होगा, atmosphere में, mix हो जाएगा, it should be clear by now that, अब दक आपको ये clear हो चुगा होगा कि, evaporation is used for recovering dissolved solid substance from liquid mixture, evaporation method, सिर्फ सिर्फ हम वहाँ use करते हैं, जहां बन मुझे, पूरे solution में से सिर्फ solute चाहिए, यानि कि वो solid particle जिसको आपने mix किया था, आपको solvent की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आपको solvent भी चाहिए, तो फिर ये method आपके लिए नहीं है, उसके लिए हम नया method आगे पढ़ by this method, लेकिन इस method से वो liquid, जो solvent है, जिसमें आपने mix किया था, आप उसको recover नहीं कर सकते हैं, उसको obtain नहीं कर सकते हैं, the liquid vaporize and get lost to the air, क्योंकि जो liquid होती हो vapor बनती है, और बाहर atmosphere मों mix हो जाती है, that's all, तो आपने उपर जितना लिखा उसके आगे, आप ये लिखेंगे, note point में, E को capital कर लेंगे, evaporation से लेके, यहां तक, अगर visual नहीं है, तो मैं page उपर कर देता हूं, परसान नहों, अभी visual हो गया, हाँ, तो आपको note कहां से करना है, यह, evaporation से लेके, यहां तक, कर सकते हैं, चले, next हमारा this blue ink और black ink, चाहिए हम blue ink की बात करें या फिर black ink की बात करें, fountain pen is a liquid mixture, जो की fountain pen में यूज किया जाता है, पहले के जो pen होते हैं, नीव वाली pen, हाँ, उसको fountain pen काते हैं, उसमें हम blue ink और black ink की डाल के यूज करते हैं, right, तो उसमें कहाते हैं, एक liquid mixture होती है, वो blue ink हो, या black ink हो, या red ink हो, कोई भी color की ink हो, या marker में भी ink डालते हैं, वही ink की बात करें, तो actually एक color pure नहीं है, that is the mixture, it is a mixture of dye in water, actually किसका mixture होता है, पानी में dye मिलाने के बाद ये mixture बनता है, dye मतलब क्याता है, color, जब पानी में कोई color मिलाते हैं, तो colorful बन जाता है, उसको हम ink बोलते हैं, this dye is the colored component of the ink which gives it a blue or black color, अब ये जो dye होती हमारे पास solid part में होता है, solid form में, जब हम इसको पानी में मिलाते हैं, तो liquid form में liquid बन जाता है, उसको हम solution गया, ink कहेंगे, okay, we can separate the colored component of ink or dye from ink by the process of evaporation, अब माल लीजिए, आपका solid color था, आपको पानी में भोल दिया, अब colorful water बन जा, लेकिन आप चाहते हैं कि वो water, फिर से गाया बजा और आपको सिर्फ वोई solid particles मिल जाए, जो color आपने मिलाया था, जो dye आपने मिलाया था, सिर्फ वो आपको मिले, फिर आप evaporation method यूज करेंगे, आप इसको heat करेंगे, जैसे ही आप heat करेंगे, क्या होगा, पानी vapor बनके atmosphere मिक्स हो जाएगा, और आपको जो ink था, आपके container में वैसे बचा हुआ, मिल जाएगा, अब हम इसको करते होगा, जो experiment करते हैं, इसमें china dish, जो plate होती है, उसमें ink के sample को लेके direct heat करना, नहीं कर, शूर करते हैं, इसको क्यों नहीं करते हैं, क्यों कि अगर हमने ऐसा किया, तो सुगर को heat करने पे वो डिकंपोज नहीं होता, वो टूट के छोटे-छोटे particles में नहीं भिखरता, वो इसको बर्दास कर सकता है, जब कि ink के साथ ऐसा नहीं कर दी, उसको जोटे-छोटे particles थे solid के, वो और use a water bath for evaporating ink, हम उसके लिए a water bath use करते हैं, जिससे की heat कम आती है, heat कम आती है तो evaporation तो हो जाएगा, भीर दिले होगा लेकिन हो जाएगा, और जो जाई है, वो ज्यादा heat ना पाने की वज़़ा से भी safe हमें मिल जाएगा, a simple water bath can be made by filling a beaker half with water, अगर आपको ये अनुवर्ट कर बनाना है, बहुत simple आप एक flame ले, यानि की stove type का, उसके उपर बीकर ले, बीकर में आधा, आधा बीकर आप पानी भर ले, फिर उसके उपर चाइना डिस में इसको रख के करें, इसे क्या होगा, direct heat आपको चाइना डिस पर नहीं मिलेगी, पहले हीट किसको ट्रांसफर होगा बीकर को, बीकर किसको ट्रांसफर करें पानी को, पानी जब वाइल होने लगेगा, उसे वेपर दिख लेंगे, वो वेपर किसको टच के देंगी, चाइना डिस को और फिर वहां से आप इवापरेशन होगा और धीरे-धीरे होगा, ताकि आपका डाई खराब ना हो, अब य जो चीज हम आपको यहां एक्सप्लेर किये हैं, वही चीज वहां के आपको दिया गया है, तो आप उसको वहां से complete करेंगे, रैट, हाँ, तो यह experiment आपको homework है, आप इसे कर लेंगे, इसमें आपको note क्या करना था, ठीक है, आप यहां से लेके, यहां तब पुरा note कर लेंगे, अब अगर मैं आपको डाइग्राम दिखाओं, दिखेंगे, आपके सामने यह डाइग्राम बना हुगा है, यह हो क्या हमारा burner, ठीक है, बर्नर से हम डाइरेक्ट देखें, यहां पर चाइना डीश नहीं रखेंगे हैं, इसे उपर हमने यह एक बीकर रखा है, जो बीकर में रखा गया है, फिर इसमें इवापरेशन होगा, यहां तक आते आते हीट के माउंट कम हो जाएगी, जिससे कि इसके अंदर जो डाइए वो डिश्ट्रोई नहीं होगा, फिर कुछ देर के बाद जब अगर प्रोसेटरा कंप्लीट हो जाएगा ता आपको ऐसा देखने को मि आलेंगे और थोड़ा वो जो आप समझे हैं आप अपने सिसको राइट करेंगे, क्लियर है, तो आज इतना ही बाखी नेस क्लास में, तिल ड़, थैंकिय सो मच,